नमस्कार दर्शकों, आज का हमारी चर्चा का विषय है fibroid surgery. हम fibroid surgery के बारे में डिटेल में डिस्कशन करेंगे। इसमें कितने दिन लगते हैं, फाइब्रॉइड कैसे रिमूव किया जाता है, क्या-क्या टेक्निक्स हैं, इसके बारे में हम इस वीडियो के माध्यम से आपको नॉलेज देंगे। फाइब्रॉइड जो है उसका Diagnosis अल्ट्रासाउंड से बनता है, जिससे हमें पता चलता है कि फाइब्रॉइड है। और अल्ट्रासाउंड क्यों होता है, उससे पहले पेशेंट को कुछ Symptoms होते हैं जिससे उसको अल्ट्रासाउंड करवाना पड़ता है, ये पता लगाने के लिए कि कोई प्रॉब्लम है या नहीं। तो Symptoms fibroid के होते हैं जैसे कि बहुत ज़्यादा पीरियड्स में फ्लो होना, क्लॉट्स निकलना, या पीरियड्स के दौरान बहुत ज़्यादा दर्द होना, या फिर कई बारी प्रेशर Symptoms, यानी कि एकदम लेडी का पेट देख के लगता है कि बहुत ही बड़ा पेट है, अनयूजुअली बड़ा है और वो प्रेग्नेंट नहीं है, तो ऐसी सारी चीज़ों से पता चलता है कि इनके पेट में फाइब्रॉइड है। जब अल्ट्रासाउंड होता है उससे हमें पता चलता है कि क्या ये फाइब्रॉइड की सर्जरी करने की ज़रूरत है या नहीं। तो फाइब्रॉइड मैपिंग की जाती है पता लगाने के लिए कि फाइब्रॉइड निकालना है या नहीं। यह जो है कोई एक्सपर्ट डॉक्टर को आप मिल सकते हैं जो खुद स्कैन करके देख के आपको बता दें कि आपके fibroids आपको इग्नोर करने हैं या आपको इसको लेकर इसके बारे में सीरियस होना है और आपको सर्जरी करवानी है। बहुत सारे पेशेंट फाइब्रॉइड की सर्जरी इनफर्टिलिटी के कारण भी कराते हैं, यानी कि बच्चा नहीं ठहर रहा होता, अल्ट्रासाउंड होता है, पता चलता है कि फाइब्रॉइड है। अब फाइब्रॉइड जो है वह बहुत छोटे भी होते हैं, बहुत बड़े भी होते हैं और उनकी लोकेशन भी होती है, यानी कि वह कहाँ पर पड़े हैं। तो बच्चेदानी जो है उसके अंदर एक तह होती है जिसको हम एंडोमेट्रियम बोलते हैं। जो भी फाइब्रॉइड बच्चेदानी की तह के बहुत पास होते हैं तो उनको रिमूव करने की ज़रूरत होती है, क्योंकि वह ही जो है इसके ऊपर प्रेशर डाल रहे होते हैं और इसके ऊपर प्रेशर डालने के कारण बहुत ज़्यादा ब्लीडिंग होती है और इसके प्रेशर डालने के कारण ही वहाँ पर बेबी जो है वह अच्छे से बैठ नहीं पा रहा होता, उसको अपनी प्रॉपर ब्लड फ्लो नहीं मिल पा रही होती, इसलिए वो ग्रो नहीं करता। तो जो भी fibroid uterus की लाइनिंग को पुश कर रहे होते हैं उनको रिमूव करने की ज़रूरत होती है। Fibroid surgery जो है वह लैप्रोस्कोपी के द्वारा बहुत अच्छी हो जाती है, अनलेस फाइब्रॉइड बहुत ज़्यादा बड़े हों, 20 सेंटीमीटर 30 सेंटीमीटर के, उसमें जो है लैप्रोस्कोपी से सर्जरी नहीं हो पाती है, उसमें ओपन सर्जरी होती है। मगर जो छोटे fibroids हैं या जो 10 सेंटीमीटर वगैरह के fibroids भी आजकल दूरबीन से बहुत अच्छे निकल जाते हैं। इसमें जो पेट में 4 जो है होल्स होते हैं उसके बीच में से फाइब्रॉइड रिमूव कर दिया जाता है और फाइब्रॉइड रिमूव करके उसको एक इंस्ट्रूमेंट होता है जिसको मॉर्सिलेटर बोला जाता है, मॉर्सिलेटर से वह अंदर ही चर्न करके उन्हीं होल्स के थ्रू बाहर निकाल दिया जाता है। लैप्रोस्कोपिक सर्जरी पेशेंट के लिए बहुत ही कन्वीनियंट होती है, एक दिन दाखिल होना पड़ता है और एक दिन छोड़कर अगले दिन छुट्टी हो जाती है।
जो फाइब्रॉइड की सर्जरी है इसमें जो पेशेंट की क्वालिटी ऑफ लाइफ पे अगर लेप्रोस्कोपी से की जाए बहुत कम है। जो ऑफिस जॉब करते हैं वह जो हफ्ते के अंदर अंदर अपनी ड्यूटी रिज्यूम कर सकते हैं। अब अगला सवाल ये होता है, बहुत सारे पेशेंट कहते हैं कि मैम हमारे फाइब्रॉइड है और अब हमें ये डर लग रहा है कि जब फाइब्रॉइड की सर्जरी होगी तो हमारी बच्चेदानी तो नहीं निकल जाएगी या हमें दोबारा से बच्चा नहीं होगा, ऐसी प्रॉब्लम आ जाएगी। जो फाइब्रॉइड की सर्जरी है वह तो अगर बच्चा नहीं हो रहा उसको हेल्प करने के लिए की जा रही है, तो बच्चे होने की संभावना जो है वह fibroid surgery से कभी कम नहीं होती है। जो फाइब्रॉइड जो है उसके रिमूवल के साथ बच्चेदानी कभी भी नहीं निकालनी पड़ती है। जो भी ज़्यादातर पेशेंट है उनकी लेप्रोस्कोपिक सर्जरी हो जाती है। अगर मान लीजिए लेप्रोस्कोपिक सर्जरी में बहुत ज़्यादा ब्लीडिंग हो रही है या आउट ऑफ कंट्रोल हो रहा है तो ओपन सर्जरी की जा सकती है, मगर ये ज़्यादा से ज़्यादा है। यूजुअली यूट्रस जो है उसको रिमूव करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। कभी भी फाइब्रॉइड की सर्जरी होती है, जो बड़े बड़े फाइब्रॉइड्स होते हैं उसमें जो डॉक्टर हैं वह ब्लड ले लेते हैं इन हैंड, सो दैट अगर पेशेंट को ज़्यादा ब्लड लॉस हो तो ब्लड चढ़ाया जा सके। फाइब्रॉइड की सर्जरी के बाद जो है कुछ ब्रेक लेने के बाद लेडीज़ को खुली छूट दी जाती है कि अब आप प्रेग्नेंट हो सकती हैं। तो जो फाइब्रॉइड जो कैविटी के अंदर होते हैं अगर वो रिमूव किए जाते हैं तो हम लगभग छः महीने का गैप बोलते हैं कि छः महीने के बाद आप ट्राई करिएगा। और जो फाइब्रॉइड जो कैविटी पुश नहीं कर रहे होते उन उनमें हम जो है तीन महीने के अंतराल। अब गैप देने का जो रेलेवेंस ये है कि गैप देने से क्या होता है कि जो बच्चेदानी के जो अंदर कट लगा होता है वो हील हो जाता है, क्योंकि जब लेडी प्रेग्नेंट होगी तो बच्चेदानी जो है वो चालीस पचास टाइम बड़ी हो जाएगी, तो अगर प्रॉपरली हीलिंग नहीं हुई होएगी तो बच्चेदानी के फटने का डर रहता है। इमीडिएटली फाइब्रॉइड की सर्जरी के बाद पेशेंट्स को प्रेग्नेंट नहीं होना चाहिए, अगर वो होते हैं तो बच्चेदानी के फटने का खतरा रहता है। अगला सवाल ये होता है कि बहुत सारे पेशेंट पूछते हैं कि क्या हमारी जो फाइब्रॉइड की सर्जरी हुई हुई है तो क्या उसके बाद हमें सिजेरियन सेक्शन ही करवाना पड़ेगा? तो इसमें बहुत सारे फैक्टर्स हैं। अगर बहुत पुरानी सर्जरी है और यूट्रस को काफ़ी टाइम मिल गया हीलिंग करने के लिए तो ऐसा ज़रूरी नहीं है कि सिजेरियन सेक्शन। अगर रिसेंट सर्जरी हुई है और अगर डॉक्टर को जो आपके जो डॉक्टर हैं जो आपको डील कर रहे हैं लास्ट लास्ट में उनको ऐसे लग रहा है, या जो सर्जरी कर रहे डॉक्टर होते हैं उनको काफ़ी आइडिया होता है कि ये पेशेंट की हमने कितने ज़्यादा यूट्रस में कट लगाए हैं, तो ऐसे पेशेंट्स को जो है हम नॉर्मल डिलीवरी का रिस्क नहीं लेने देते, उनको हम बोलते हैं कि नहीं आप जो है सिजेरियन सेक्शन से ही डिलीवरी करवा लीजिए। फाइनली जो अपने दिल में जो इस चीज़ को लेकर डर है या नहीं है उसके बारे में मैं यही कहना चाहूँगी कि कई बारी पेशेंट्स होते हैं उनका अल्ट्रासाउंड होता है, उनके बच्चा नहीं हो रहा होता, उनको पता चलता है कि उनका फाइब्रॉइड है, कैविटी पुश कर रहा है, उनको पीरियड प्रॉब्लम भी होती है। उनको जब हम बताते हैं तो उनको ऐसे लगता है कि ये तो हमारे साथ पता नहीं क्या अनहोनी बात हो गई है। तो मैं इसमें यही कहना चाहती हूँ कि अगर कोई भी प्रॉब्लम मिलती है तो उसको पॉजिटिव माइंडसेट के साथ देखिए, आपको पता चलेगा कि हाँ ये प्रॉब्लम है, तो आपको कुछ दिखेगा कि हम अगर ये कर लेंगे तो आगे हमें रास्ता बनता हुआ नज़र आता है। तो इसलिए अगर फाइब्रॉइड पता चलते हैं तो इसको लेकर नेगेटिव नहीं होना चाहिए। फाइब्रॉइड मिले हैं इसका मतलब है कुछ कारण मिल गया है जिसको डील कर कर फाइनली हमारे को रिजल्ट्स आ जाएंगे। और अगर आपको इस टॉपिक पे कोई और क्वेश्चंस पूछने हैं तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।